जब बाहर बारिश हो रही हो झमाझम तो किसका मन नहीं होता कुछ गर्मा गर्म खाने का। तो बस आज रात को डिनर में सोचा क्यों ना पराठे बनाए जाएं लच्छा, और उसको भी एंजॉय किया जाए दही के खटाई वाले आलू के साथ। और दही के खटाई वाले आलू हो तो हम मालवा वालों को सेव के बिना तो वो अधूरी ही लगती है। तो बस हमने बनाया आलू का दही की खटाई का रस्सा और उसको हमने एंजॉय किया सेव और प्याज को डालकर लच्छे पराठे के साथ। aloo ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो बॉइल्ड आलू को छीलकर उसको हाथ से बड़े बड़े टुकड़ों में तोड़ लिया। अब एक कढ़ाई में तेल गर्म करके उसमें राई, जीरा और हींग का छोकन डाल देंगे और फिर इसमें खड़ी लाल मिर्च, कढ़ी पत्ता और हरी मिर्च को डालकर उन्हें भून लेंगे। इनके भून जाने के बाद इसमें हल्दी पाउडर डालकर उबले हुए आलू को डाल देंगे और इनको सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे ढककर पाँच से सात मिनट के लिए कुक कर लेंगे। इसी बीच हमने खट्टे दही में थोड़ा सा पानी डालकर हैंड ब्लेंडर से उसकी छाछ बना ली। अब हम देखते हैं कि आलू अच्छे से भुन चुके हैं तो हम इसमें धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इन्हें सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें जो छाछ बनाई थी उसे डाल देंगे और छाछ हमें थोड़ी खट्टी लग रही थी तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया और इसे लगातार चलाते हुए हम उबाल लेंगे। सब्जी में उबाल आने तक इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो ये फट जाएगा। इसके बाद हम इसमें काला नमक और सादा नमक डाल देंगे और इसे ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पकने को छोड़ देंगे। जितनी खटाई की सब्जी आप उबालेंगे उतनी ही स्वाद बनकर तैयार होगी। जब तक सब्जी उबलकर तैयार हो रही थी इस बीच पराठा तैयार कर लिया। इसके लिए पराठे की एक लोई ले ली, जिसके लिए हमने एक नॉर्मल आटा लगाया हुआ था। उसकी एक पूरी रोटी बेलकर उस पर चारों तरफ घी हाथ से फैला लिया और फिर उसमें हमने डाल दिया थोड़ा सा सूखा आटा और साथ ही डाला नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और इन सबको अच्छे से फैला लिया और फिर पराठे को बारीक बारीक स्ट्रिप्स में काट लिया। अब हम इसको एक तरफ से रोल कर लेंगे और फिर हम इसको थोड़ा लंबाई में खींचते हुए फिर से इसको रोल करते हुए इसकी एक लोई तैयार कर लेंगे। इसको हल्के हाथ से रोल करें जिससे कि इसके अच्छे से लच्छे खुलेंगे और फिर हम इसका एक पराठा बेल लेंगे और गरम तवे पे डालकर घी डालकर इसको दोनों तरफ से अच्छे से करारा होने तक सेक लेंगे। देखिए हमारा पराठा कितना बढ़िया तैयार हुआ और इसके सारे लच्छे कितने आराम से खुल रहे हैं। इस बीच आलू की दही की खटाई वाली सब्जी भी तैयार हो गई थी। सभी ने इसको लच्छे पराठे के साथ मस्त सेव और अचार के कॉम्बिनेशन में खूब एंजॉय किया।